बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Good morning my crochet friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम आपको कुछ हट के बनाना बताएंगे। वेस्ट वूल से कलरफुल डॉयली पैटर्न आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। तो वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। थ्री प्लाई हमारी वूल है, three point zero M M crochet hook है। सबसे पहले थंब पे आपने टू टाइम थ्रेड को इस तरीके से रैप करके अब फर्स्ट लूप के नीचे से क्रोशा डाल के सेकंड लूप को निकाल लेना है। देखिए इस तरीके से हमारा मैजिक सर्कल जो है बन जाएगा। One two three four, four chain as a first triple crochet हमारा काउंट होगा। टू टाइम हमने थ्रेड को क्रोशा के ऊपर रैप करने के बाद आप देखें दो लूप ओवर किए, फिर से दो लूप ओवर करेंगे और लास्ट में भी दो लूप ओवर करेंगे। अगेन टू टाइम थ्रेड को क्रोशा के ऊपर रैप करके वन टू थ्री, ठीक है, ट्रिपल क्रोशा हम बनाएंगे पूरे सर्कल में। तो चार हमने ट्रिपल क्रोशा बना लिए हैं। टोटल हम ट्वेंटी फोर ट्रिपल क्रोशा के जो लूप हैं वो कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पे हमारे चौबीस डबल ट्रिपल क्रोशा कंप्लीट हो चुकी हैं। अब मैजिक रिंग का जो एक्स्ट्रा थ्रेड है थोड़ा सा आपने खींच के इसको राउंड शेप में कर लेना है। अब इसके बाद जो हमने फर्स्ट फोर चैन का ट्रिपल क्रोशा बनाया है इसकी टॉप चैन में हम स्लिप स्टिच से फर्स्ट राउंड को लॉक कर देंगे। वन चैन लगा के थोड़ा सा थ्रेड आपने छोड़ के एक्स्ट्रा जो थ्रेड है वो आपने बैक लूप में क्रोशा की मदद से एडजस्ट कर लेना है। देखिए ये बैक लूप है तो इस तरीके से हम इसको क्रोशा की मदद से बीच में सिक्योर कर लेंगे जो हमारा एक्स्ट्रा थ्रेड है। अगर आप नीडल से भी इसको सिक्योर करेंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपका जो वर्क है वो बनेगा। ओके, और फिर जो हमारी मैजिक रिंग का एक्स्ट्रा थ्रेड है वो भी हम क्रोशा की मदद से जो है नोट लगा के अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। और इसके बाद जो एक्स्ट्रा थ्रेड है वो आपने सीज़र की मदद से यहाँ पे कट कर देना है। अब हम सेकंड राउंड इसका बनाएंगे ऑफ वाइट कलर से। तो स्लिप नोट लगाने के बाद आप देखिए आपने थ्रेड को किस तरीके से बीच में ज्वाइंट करना है, बीच में डालना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने सेंटर में डालने के बाद सिंगल क्रोशा से ज्वाइन कर लिया, वन सिंगल क्रोशा हमारा बन जाएगा। अब नेक्स्ट जो हमारा स्टिच है इसके सेंटर में डालना है, आपको मिडल में डालेंगे, सिंगल क्रोशा करेंगे। तो ईच गैप में आपको वन वन सिंगल क्रोशा करते हुए सेकंड राउंड को पूरा कंप्लीट करना है। बहुत इजी है, जस्ट आपने बीच में डालते हुए एक एक सिंगल क्रोशा बनाते हुए यहाँ तक अपना वर्क बना लेना है। हमारा सेकंड राउंड भी बन चुका है। अब फर्स्ट जो हमारा सिंगल क्रोशा है इसके बीच में हम स्लिप स्टिच करेंगे और थ्रेड को आप चाहें तो कट भी कर सकते हो, बट यहाँ पे हम स्टिच मार्कर लगा लेंगे। ठीक है, क्योंकि ऑफ वाइट कलर का जो थ्रेड है वो हमारा साथ साथ राउंड इसका भी चलता रहेगा। कट करना चाहें तो वो आपकी चॉइस है, बट हम यहाँ पे दो से तीन राउंड तक साथ चलाएंगे, फिर बाद में आपको कट करके उसका तरीका भी ज्वाइन करने का दिखाएंगे। दोनों तरीके से आप बना सकते हो। अब ग्रीन कलर के थ्रेड को हमने स्लिप नॉट लगा के टू टाइम थ्रेड को क्रोशिया के ऊपर रैप करना है। इससे बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपका फर्स्ट जो है ट्रिपल क्रोशिया बनेगा। ठीक है, थ्रेड भी ज्वाइन हो जाएगा और हमारा ट्रिपल क्रोशिया भी बन जाएगा। देखिए दो दो करते हुए हमने तीन बार में अपने लूप्स ओवर किए। फर्स्ट ट्रिपल क्रोशिया बनाने के बाद टू टाइम फिर से थ्रेड को रैप करेंगे क्रोशिया के ऊपर और सेम गैप में सेकंड ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये थर्ड हो गया, फोर, फाइव, सिक्स। यहाँ पे हमने सिक्स ट्रिपल क्रोशिया बनाए हैं। काउंट भी करके देखते देख लेते हैं। One two three four five six. Six triple crochet बनाने के बाद टू चैन का हमें बीच में गैप लेना है और फोर हमने यहाँ पे आ, जो लूप हैं वो स्किप करनी है। नेक्स्ट जो गैप है इसमें हम फर्स्ट ट्रिपल क्रोशिया, ये सेकंड हो गया, थ्री, फोर, फाइव एंड सिक्स। यहाँ पे देखिए हमारे सिक्स ट्रिपल क्रोशिया कंप्लीट हो चुकी हैं। अब फिर से वन टू, टू चैन का गैप लेके टू टाइम हमने क्रोशिया के ऊपर थ्रेड को रैप करके वन टू थ्री फोर, फोर हमने ट्रिपल क्रोशिया स्किप करके छोड़ के नेक्स्ट ज्वाइन के पास वाले गैप में हम अगेन सिक्स टाइम आपको सिक्स ट्रिपल क्रोशिया के जो लूप हैं वो कंप्लीट करनी है। इसका थर्ड वाला राउंड भी बहुत सिंपल है। आपने चार जो है ट्रिपल क्रोशिया के लूप छोड़ के पास वाले गैप में छः आपने ट्रिपल क्रोशिया करनी है और फिर बीच में दो चैन का गैप लेके फिर से चार आपने लूप स्किप करके नेक्स्ट वाले गैप में जो है वो रिपीट आपने सिक्स ट्रिपल क्रोशिया कर लेनी है। तो थर्ड वाले राउंड को आपने सेम तरीके से कंप्लीट करना है। ठीक है, यहाँ पे देखिए हमने छः ट्रिपल क्रोशिया किए हैं और चार हमने बीच में लूप स्किप किए हैं। अब लास्ट में भी टू चैन का गैप लेके जो फर्स्ट हमारा ट्रिपल क्रोशिया है इसके टॉप स्टिच में हम स्लिप स्टिच से राउंड को लॉक करके वन चैन लगाएंगे और थ्रेड को थोड़ा सा छोड़ के आपने क्रोशिया की मदद से बैक लूप में एडजस्ट कर लेना है। तो हमारा राउंड प्रॉपर कंप्लीट हो चुका है। अब स्टिच मार्कर आपने ओपन करना है।
और देखिए टू चैन आपको लेनी है ताकि इसमें थ्रेड में खिंचाव ना हो, अच्छे से इसमें आ जाए। ठीक है, दो चैन लेने के बाद अगर आपको थोड़ा सा टाइट लगे तो आप एक चैन और भी ले सकते हो। हमने यहाँ पे तीन चैन लगा के सेम गैप में आपने पहले स्लिप नोट लगानी है और वन सिंगल क्रोशा करना है। तो ये टू सिंगल क्रोशा काउंट होंगे। नेक्स्ट गैप में डालेंगे, टू सिंगल क्रोशा करेंगे। अब नेक्स्ट गैप में भी आपको टू सिंगल क्रोशा करनी है। जो हमने छः ट्रिपल क्रोशिया बनाए हैं इसके बीच बीच में आपको दो दो सिंगल क्रोशिया के जो लूप हैं वो इस तरीके से बनाने हैं। ये फोर्थ वाला राउंड है, तो एक राउंड हमारा ट्रिपल क्रोशिया पे चलेगा और एक राउंड हमारा जस्ट सिंगल क्रोशिया पे चलेगा। तो बहुत इजी सा ये पैटर्न है। टू चैन के गैप में भी हमने टू सिंगल क्रोशिया करके नेक्स्ट जो हमारा सेकंड वाला डिज़ाइन है इसके बीच बीच में भी हमें ईच गैप में टू सिंगल क्रोशिया करनी है। बिगिनर फ्रेंडली हमने ये प्रोजेक्ट बनाया है। जो अभी मेरे सब्सक्राइबर क्रोशे वर्क सीख रहे हैं उनके लिए ये बहुत बेस्ट है, आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। और बिल्कुल हमने इसमें अलग से थ्रेड नहीं यूज़ किया, जो हमारा थ्रेड हमारे प्रोजेक्ट्स में से बच जाता है वेस्ट वूल से ही हमने इसको पूरा कंप्लीट किया है। तो कंटिन्यू आपने सेम मेथड से फोर्थ राउंड को यहाँ तक कंप्लीट करना है। हमारा फोर्थ राउंड बन चुका है। अब हम इसको स्लिप नॉट लगा के, सॉरी स्लिप स्टिच से फर्स्ट वाले स्टिच में लॉक करने के बाद थ्रेड को हम फिर से स्टिच मार्कर से बांध देंगे और फिर अब इसमें हम कलर चेंज करेंगे। तो कलर चेंज करने का तरीका बहुत सिंपल है। पहले आपने स्लिप नॉट लगा के टू टाइम थ्रेड को क्रोशिया के ऊपर रैप करना है। अब सेंटर में देखें फाइव हमारे टू सिंगल क्रोशिया फाइव टाइम में हमने बनाए हैं, तो सेंटर वाले में दो हम फर्स्ट साइड पे छोड़ेंगे, दो सेकंड साइड पे, और जो सेंटर में हमारे दो सिंगल क्रोशिया बने हैं उसके बीच में हमने फर्स्ट ट्रिपल क्रोशिया करके रिपीट टू टाइम क्रोशिया के ऊपर थ्रेड को रैप करना है और सेम गैप में ये हमारा दूसरा ट्रिपल क्रोशिया बन जाएगा। यहाँ पे तीन हो जाएंगे, फिर चार, पाँच, पाँच हमने बना लिए, सॉरी छः हो जाएंगे। ठीक है, छः हमने बना लिए। आ, अब बीच में आपको नो चैन गैप यानी कि चैन गैप हम नहीं लेंगे, और जो दो चैन के गैप में हमने दो सिंगल क्रोशिया किए हैं ना उसके बीच में हमें डाल के फिर से सिक्स ट्रिपल क्रोशिया करनी है। और ये हमारा सेकंड डिज़ाइन है। सेकंड डिज़ाइन के भी सेंटर में आपको मिडल में डालना है और यहाँ पे काउंट करके आपने सिक्स ट्रिपल क्रोशिया कंप्लीट करनी है।
तो छः हमने मिडल में बनानी है डिज़ाइन के और छः हम बीच में जो दो चैन का गैप है उसमें हम जो है छः छः ट्रिपल क्रोशिया बना के इस वाले राउंड को पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब हम फिर से वाइट कलर के थ्रेड को लेंगे और यहाँ पे देखिए पीछे से आपको दो से तीन चेन लगानी है ताकि ईज़िली आप इसको बीच में इस तरीके से सिक्योर कर सकें, ज्वाइंट कर सकें। वन चेन लगाएंगे और सेम गैप में हमने वन सिंगल क्रोशिया करना है, तो ये टू सिंगल क्रोशिया काउंट होंगे। आप नेक्स्ट जो डिज़ाइन है बीच वाले गैप में आपको कुछ नहीं करना, स्किप करेंगे और नेक्स्ट जो डिज़ाइन है इसके फर्स्ट गैप में टू सिंगल क्रोशिया करेंगे, सेकंड गैप में भी टू सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो हमें आ, इस डिज़ाइन को इस तरीके से फिल करना है। बीच बीच में आपको दो दो सिंगल क्रोशिया करते हुए इस राउंड को पूरा कंप्लीट करना है। आप देखिए बीच में हम फिर से आ चुके हैं, स्किप करके नेक्स्ट जो डिज़ाइन है इसके फर्स्ट गैप में हमने दो सिंगल क्रोशिया किए। तो आपने क्या करना है, सेम तरीके से ही इस राउंड को पूरा यहाँ तक कंप्लीट करना है। तो हमारा राउंड बन चुका है, बहुत ही खूबसूरत से हमारा जो डिज़ाइन है वो आगे इंक्रीज़ होता जा रहा है। ठीक है, फिर से हम येलो कलर के थ्रेड को मिडल में ज्वाइंट करेंगे। दो दो करते हुए हमें तीन बार में अपने लूप्स ओवर करनी है। आई होप ट्रिपल क्रोशिया का तरीका तो आपको समझ में आ चुका होगा। सिंपल है, बस आपने दो बार क्रोशिया के ऊपर इस तरीके से थ्रेड को लेना है और सेम गैप में आपने काउंट करके सिक्स ट्रिपल क्रोशिया करनी है। ट्रिपल क्रोशिया वाला राउंड तो सेम बनेगा, बस आपको थोड़ा सा इतना समझना है कि कितना हमें बीच में जो है वो लूप स्किप करके के बनाने हैं। बाकी आ, कोई इसमें चेंज नहीं है, थोड़ा सा बस डिफरेंट है ईच रो को आपने किस तरीके से बनाना है। देखिए फाइव हमने बना लिए और ये सिक्स हो गए। सिक्स ट्रिपल क्रोशिया करने के बाद आप टू टाइम थ्रेड को क्रोशिया के ऊपर रैप करके हमें तीन जो दो दो बनी हुई ना, तीन हमें जो सिंगल क्रोशिया के डिज़ाइन है वो स्किप करके ये हमारा फोर्थ वाला टू सिंगल क्रोशिया का डिज़ाइन है। तो इसके सेंटर में हमें again six time triple crochet complete करनी है। ठीक है, आप इसको एज अ थाल पोश के भी बना सकते हो, इससे बड़ा साइज़ अगर आप बनाना चाहती हैं तो इस तरीके से आपने करना है ताकि बीच में कर्लिंग भी ना आए। अगर आपकी वर्क में थोड़ी सी भी कर्लिंग आ रही है तो आपने क्या करना है, तीन की जगह आप चार भी बीच में दो सिंगल क्रोशिया वाले डिज़ाइन स्किप करके बना सकते हो। ठीक है, दो टाइम हमने फिर से थ्रेड को क्रोशिया के ऊपर रैप करके तीन हम डिज़ाइन छोड़ेंगे दो दो सिंगल क्रोशिया वाले, यानी कि हमें सिक्स सिंगल क्रोशिया स्किप करके जो चौथा हमारा सिंगल, दो सिंगल क्रोशा वाला डिज़ाइन है, इसके बीच में हमें रिपीट सिक्स ट्रिपल क्रोशा बनानी है। कुछ इस तरीके से हमारा जो डिज़ाइन है वो कंटिन्यू बनता जाएगा। तो हमारा पूरा राउंड बन चुका है येलो कलर से भी बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन ये बन रहा है। अब फिर से हमें देखिए यहाँ पे हमने थ्रेड को कट कर दिया है। तो ईज़िली आपको इस तरीके से भी थ्रेड को ज्वाइंट करने का तरीका हम समझा देते हैं। स्लिप नोट लगा के हमने सिंगल क्रोशा से थ्रेड को ज्वाइन करके दो टाइम हमने एक ही गैप में दो सिंगल क्रोशा किए। अब बीच वाला गैप स्किप करके नेक्स्ट वाले गैप में हमने दो सिंगल क्रोशा किए। तो आगे जितना भी गैप है इस डिज़ाइन के सब में हमने दो दो सिंगल क्रोशा करने हैं। बस बीच वाला जो गैप है इसे आपने स्किप करके नेक्स्ट जो डिज़ाइन है इससे कंटिन्यू फिर से आपने बनाना है। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो है सिंगल क्रोशा वाला राउंड भी बन जाएगा। सिंगल क्रोशा वाला राउंड जो है वो सेम ऐसे ही बनेगा। बस हमने ग्रीन कलर का जो सेकंड वाला राउंड बनाया था ना, उसमें हमने बस बीच में दो चैन के गैप में दो सिंगल क्रोशा किए। बाकी आगे जैसे जितना भी राउंड हमारे चलेंगे ना सिंगल क्रोशा के, वो हम ऐसे ही बनाएंगे। अब देखिए सेंटर में हमने थ्रेड को ज्वाइंट करके पिंक कलर के थ्रेड को सेम पॉइंट पे हमने सिक्स ट्रिपल क्रोशा बना लिए हैं। अब one two three four, fourth वाले के बीच में हमें डालना है। तीन हमने स्किप किए, ये फोर्थ वाला है तो काउंट करके यहाँ भी हमें सिक्स ट्रिपल क्रोशा कंप्लीट करनी है। दो हो गए, तो ऐसे ही हम बना के पूरे छः कंप्लीट कर लेंगे। तो दो दो डिज़ाइन हमने बना लिए, तीन हमने बीच में स्किप किए हैं। तो कंटिन्यू आपने रिपीट मेथड को फॉलो करके इस राउंड को पूरा कंप्लीट करना है। देखिए लास्ट में हमारे पास दो डिज़ाइन बचे थे तो दो को ही हमने स्किप किया, यानी कि एक डिज़ाइन हमारा कम था, तो कोई बात नहीं, हमने बीच में एडजस्ट कर लिया है। अब देखिए थ्रेड को ज्वाइंट करके हमने किसी भी पॉइंट पे आप थ्रेड को ज्वाइंट कर सकते हो। ये नहीं कि आप यहाँ से ज्वाइंट करें या वहाँ से करें, ये नहीं है। आप जिस पॉइंट से भी थ्रेड को ज्वाइंट करना चाहें, बस बीच में आपने नहीं करना, ठीक है। तो वाइट कलर वाला जो राउंड है वो सेम हमारा चलता जाएगा, बस आपको बीच बीच में नहीं बनाना। बाकी आ, हमारे डिज़ाइन के बीच बीच में दो दो आपने सिंगल क्रोशा करते हुए राउंड को कंप्लीट करना है। अब ये हमारा लास्ट का राउंड है, हाँ रेड कलर से हम बनाएंगे। तो मिडल में आपको देखना है जो भी आपका स्टिच बन रहा है इसके बीच में हम डाल के फाइव ट्रिपल क्रोशा करनी है। पहले आपने फाइव ट्रिपल क्रोशा करनी है, फिर इसके बाद सेंटर में हमें थ्री चैन का गैप लगा के सेम गै सेम पॉइंट पे हमें फिर से फाइव ट्रिपल क्रोशा कंप्लीट करनी है। तो टोटल हम मिडल में टेन ट्रिपल क्रोशिया थ्री चैन के गैप के साथ कंप्लीट करेंगे। फाइव हमारे ट्रिपल क्रोशिया बन चुके हैं। One two three, three chain का गैप लेके सेम पॉइंट पे आपको क्रोशिया की मदद से फाइव ट्रिपल क्रोशिया और कर लेनी है। दो हो जाएंगे, तीन, चार और ये पाँच। पाँच बनाने के बाद अब आपको क्या करना है, देखिए सेम पॉइंट पे हमने टेन ट्रिपल क्रोशिया बीच में थ्री चैन का गैप लेके बनाया है। अब बीच में डिज़ाइन के बीच में आपको जो सिंगल क्रोशिया वाला राउंड दिख रहा है ना, बीच में आपने सिंगल क्रोशिया से ही ज्वाइंट करना है। अब टू टाइम क्रोशिया के ऊपर थ्रेड को रैप करके सेकंड जो डिज़ाइन है इसके मिडल में हमें रिपीट पहले फाइव ट्रिपल क्रोशिया करनी है और फिर इसके बाद सेंटर में आपको थ्री चैन का गैप लेना है और सेम पॉइंट पे फाइव ट्रिपल क्रोशिया और कर लेनी है। तो टोटल टेन ट्रिपल क्रोशिया हो जाएंगे बीच में थ्री चैन के गैप के साथ। बहुत ही खूबसूरत जल्दी बन जाने वाला आसान सा ये डिज़ाइन है। तो I hope आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। आपने ट्राई भी करना है और इसकी पिक जो है वो हमारे इंस्टाग्राम पेज पे आपने ज़रूर शेयर करनी है ताकि हमें भी अच्छा लगे। देखिए कि आप किस तरीके से इसको बनाया है। ठीक है, तो हमने दो डिज़ाइन बना लिए हैं। सेम वर्क को आपने फॉलो करते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करना है। फिर लास्ट में हम ऑफ वाइट कलर से राउंड बनाएंगे। तो हमने पूरा राउंड बनाने के बाद ऑफ वाइट कलर से भी राउंड जो है वो बना लिया है। जस्ट हमने दो डिज़ाइन छोड़े हैं, वो आपको दिखा देते हैं। देखें पहले अपने बीच में स्लिप, स्लिप स्टिच करना है और फिर ये हमारा डिज़ाइन का फर्स्ट गैप है, वन सिंगल क्रोशिया करेंगे। नेक्स्ट गैप में भी वन सिंगल क्रोशिया करेंगे। बहुत सिंपल था इसलिए हमने बना लिया, बट लास्ट में देखिए हम दो डिज़ाइन आपको रिपीट बना के दिखा देती हैं। पहले आपने दो सिंगल क्रोशिया और ये सेंटर में एक और सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, तीन हो जाएंगे। अब तीन के ऊपर one two three four, four chain लगा के जो हमारा थर्ड वाला सिंगल क्रोशिया है इसके टॉप लूप में हमें स्लिप, स्लिप स्टिच करना है। फाइव चेन लेंगे, सेंटर में फाइव चेन लेना है और सेम पॉइंट पे स्लिप, स्लिप स्टिच करना है। सेकंड साइड पे फोर चेन लगा के सेम पॉइंट पे स्लिप स्टिच करना है। तो एक क्यूट सा हमारा सेंटर में चेन फ्लावर जो है वो बन जाएगा। साइड से भी हमें दो सिंगल क्रोशिया करना है। तो देखिए फर्स्ट हमारा डिज़ाइन बन चुका है। बहुत सिंपल था, छोटा सा एक फ्लावर टाइप का हमारा चेन फ्लावर जो है वो बन जाएगा सेंटर में।
अब इसके बाद देखिए साइड से हमारे फाइव ट्रिपल क्रोशिया हैं तो बीच बीच में वन वन सिंगल क्रोशिया करना है। और देखिए ये बीच में जो सिंगल क्रोशिया हमारा बना हुआ है इसके बीच में इसके ऊपर हमें स्लिप स्लिप स्टिच करना है। और ये हमारा लास्ट का डिज़ाइन है। वन वन सिंगल क्रोशिया करते हुए सेंटर में आपको पहले थ्री सिंगल क्रोशिया करनी है और जो थर्ड वाला सिंगल क्रोशिया है इसके ऊपर पहले आपको फोर चेन लगानी है। थर्ड वाले सिंगल क्रोशिया के टॉप लूप में स्लिप स्टिच करने के बाद फाइव चेन लगाएंगे और सेम पॉइंट पे स्लिप स्टिच करेंगे। One two three four. Second side पे भी फोर हमने चेन की, सेम पॉइंट पे स्लिप स्लिप स्टिच किया। अब दो सिंगल क्रोशिया और कर लेंगे सेंटर में। टोटल फाइव सिंगल क्रोशिया करनी है और जो सेंटर वाला सिंगल क्रोशिया है इसके ऊपर आपने चैन वर्क करते हुए एक छोटा सा फ्लोर टाइप का डिज़ाइन कर लेना है, ठीक है। पहले आपने फोर चेन लगानी है, फिर इस सेंटर में आपने फाइव चेन लगानी है और फिर साइड से भी आपने यानी कि दूसरी साइड पे भी आपने फोर चेन लगा के सेम पॉइंट पे ज्वाइंट करना है। तो इस तरीके से ये पूरा हमने वर्क लास्ट का बनाया है राउंड। अब सेम फर्स्ट वाले स्टिच में हमने स्लिप स्टिच किया, वन चेन लगा के एक्स्ट्रा थ्रेड को आपने बीच में अच्छे से सिक्योर कर लेना है। तो बहुत ही क्यूट एंड जल्दी बन जाने वाला हमारा Crosiadoilly पैटर्न कंप्लीट हो चुका है। I hope आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने लाइक तक पहुंचाना है और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दें कि आपको हमारा डिज़ाइन कैसा लगा। और इंशाल्लाह हम आपको मिलेंगे कुछ नए और डिफरेंट डिज़ाइन के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।